प्रताबगर जिले के देवगर थाना सेत रखे मोगया आमबा गाओं में खेत पग्यों की फसल काटने गई महिला पर पिंथर ने किया हमला जिस पर महिला गंबी रूप से गायल हो गई है जक्मी महिला को परिजन परताबगर जिलाची के साइलर लेकर पोचे जहां पर महिला का उपचार जारी है फिलहाल महिला की हालत गंबीर बनी हुए देवगर थाना अधिकारी हमन आहेरी ने बताया कि पाल बंचायत में मौंगयावा गाओं की रहने वाली संबू लाल मीना की पतनी लश्मी दोपर में अपने खेट पर ग्याओं की फसल काटने गई थी तबी अचानक से पेंथर ने उसके उपर हमला कर दिया पेंथर ने उसके गरतन नाक और मुह पर पंजोग से हमला किया गया पेंथर के एकाएक हमले से महिला गबरा गई उसने अपने बचाओं का प्रियास किया और जो जो से चिलाने लगी सोर सुनकर आसपास के लोग जब तक आते तब तक पेंथेकर वहां से भाग चुका था बाद में परीजन और ग्रामीडों ने महिलों को जीलाची किसाल लाकर बर्ती करवाया जहां पर उसका उपजार जारी है फिलहाल मौगिया की इससेती कंबीर बनी हुई हैं और ग्रामीडों ने में धहशत का माहवले वहां विवाक की टीम भी मौके पर पहुची और ग्रामीडों से जानकारी जुटा रही है आना देविगड़ पर जड़ी कोईस्ति सुथना मिली थी कि माल जंगल में किसी ओरत पर पेंथर ने हमला कर दिया इस पर मैं आठ वस्पितल आया हूँ यह लक्षपी भाई है संबूलाल मेना उम्र 28 साल पेचा केती निवसी मोगियांबा इसके मेरे बयान लियत वता रही है पेंथर जैसा एक जानवर है इसके मेरे गले पे और पीछे और मुह पे हमला कर दिया इसका हिलाज चल रहा है डोक्टर साब को मैंने तेरी थी है क्या करने के लिए गई थी यह प्रेट में अपने ग्यों काटने कई गई गई जा रही थी रस्ते में जारी थी कहीं पास में डाओ नहीं ला गरीज़ा है लाय काई से यह लाय गड़िशला है अना देविगाड़ पेस जरी कुछे